पूरा अनुमान था इस बात का, जो दुहाई मचाई हुई इन्होंने पूरे देश में। तो जनता बहुत बहुत समझदार है और जनता को अपना देश बचाना है और जनता को मालूम है ये देश के घातक है।
आपको लगता है CAA का फर्क पड़ा है NRC और CAA की जो इतना रेवोल्यूशन हो रहा है?
ज़रूर फर्क पड़ा है, क्यों नहीं फर्क पड़ा? सारे देश की जनता जागी है, 8 साल के बच्चे तक उसमें इकट्ठे होके और उसमें जलाए गए और शूट किए गए। इस तरह के तो ये सिर्फ तानाशाही नहीं है, ये बहुत ज़्यादा हिटलरशाही है।
एक बात और मैं किरण वालिया जी पूछना चाहूंगी, जो मीडिया में आ रहा है और जो सुनने में आ रहा है कि कॉमन मुद्दों पे वहां पे लड़ी है कांग्रेस और जेएमएम, जबकि जो है बीजेपी है वो नेशनल इश्यूज पे लड़ी है, तो इसका भी फायदा मिला?
नेशनल इशू थोड़ी है, नेशन के विरोध जो भी उन्होंने उठाया है मुद्दा हमारे पूरे नेशन की विचारधारा के खिलाफ, जनता बहुत समझदार हो चुकी है। और इन्होंने कराई इसलिए है कि नेशनल इशू बना दो कोई उल्टा सुट्टा। 2 बार इनका ट्रम्प कार्ड चल गया तो इसका मतलब नहीं है कि हर बार चल जाएगा। तो जो दुहाई जो इन्होंने यहाँ पर अर्थव्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई थी, उससे जनता पीड़ित थी और तो उसके साथ फिर उनको ये लगा कि उसके बारे में तो कुछ बोलते ही नहीं है, तो उनकी चालाकी समझ आ गई है जनाब।
सारे देश में राजनीतिक बदलाव की हवा चल रही है, लोग त्राही त्राही कर रहे हैं, हर सेगमेंट ऑफ सोसाइटी सरकार से नाखुश है। वहाँ के लोकल फैक्टर्स भी इसके लिए ज़िम्मेदार हैं, पर पूरे देश में जो हालात हैं उसके प्रति मैं उसके मुतल्लिक यही कहना चाहूँगा कि उससे देश के लोगों का मोह भंग हुआ है।
सर लास्टली मैं पूछना चाहूंगी, क्योंकि NRC और CAA का जो विरोध हुआ उस समय झारखंड में चल रही थी, वोटिंग चल रही थी, तो कहीं ना कहीं असर पड़ा है?
ज़रूर पड़ा है। CAA citizen bill का असर है, NRC का असर है और बहुत से ऐसे नीतियों का असर है जो देश की आत्मा पर चोट लगा रही हैं।
देखिए बिल क्या कह रहा है, आप बिल में जो उनके होम मिनिस्टर उन्होंने साफ ये बात कही कि नहीं, तो ये वो राय देते हैं कि मनमोहन सिंह के ज़माने सब ने किया, किसी ने ये एक पर्टिकुलर कास्ट को हटा के नहीं किया। तो ये देश हम सब का है, ये इस गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए कि हम सब एक और इस देश की सबसे बड़ी ताकत।
मोहसिना जी, यहाँ पे मैं पूछना चाहूंगी, अगर कांग्रेस, अगर इस बिल में, इस जो एक्ट बना इसमें मुसलमान वर्ग को भी शामिल कर दिया जाए तो क्या ठीक रहेगा?
नहीं, देखिए मुस्लिम हिंदू सिख ईसाई हमारी नज़र में हिंदुस्तान के नक्शे में कॉन्स्टिट्यूशन में ये तफरीक कहीं नहीं है, तो आप क्यों हम लड़ा के अलग करना चाहते हैं? हम एक हैं और एक रहेंगे। ये आपकी गलतफहमी है, ये मोदी की गलतफहमी है। मैं एक शेर कहना चाहती हूँ उनके लिए, मोदी जी के लिए। उतरकर कसर असरा से हमारे रूबरू आओ, उतरकर कसर असरा से हमारे रूबरू आओ, बुलंदी से हमारे कद का अंदाज़ा नहीं होता।
ये मैं अवाम की तरफ से कह रही हूँ, अवाम की तरफ से।
बहुत खूब, बहुत खूब।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.